सो, आज के टाइम में NEET PAPER LEAK हो जाना एक बहुत दुखद खबर है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स एक बार दो बार ड्रॉप ले चुके हैं, ड्रॉप लेने के बाद ये उम्मीद करते हैं कि उनका ड्रीम कॉलेज मिलेगा, बट NEET PAPER LEAK होने की वजह से उन्हें ड्रीम कॉलेज नहीं मिलता। ये बहुत ही बहुत मुश्किल वाली बात होती है उन स्टूडेंट के लिए जो सीरियसली पेपर देते हैं और डिजर्व करते हैं इन सब चीज़ों को। Hello everyone, welcome to vlog. एक और वीडियो आपका स्वागत करते हैं। I am Randhir Yadav, fifth year medical student at Samara State Medical University, और आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे अबाउट NEET PAPER LEAK। एक कॉन्सेप्टुअल चीज़ें हैं जो इस समय के टाइम पे आपको ध्यान रखना चाहिए, हम उसके बारे में बात करेंगे। So let's begin the video from here. सबसे पहले हम बात करेंगे कि NEET PAPER LEAK होने की वजह से कितने स्टूडेंट्स को क्या-क्या चीज़ें फेस करना पड़ता है या क्या सफ़र करता है स्टूडेंट, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कई ऐसे बच्चे हैं जो सुसाइड कर लिए हैं, डिप्रेस हो गए हैं। मैं उनसे विनती करता हूँ कि प्लीज़ नीट को इतना हार्ड से लेने का ज़रूरत नहीं है। It's a kind of a door step जहाँ से आप मेडिसिन जर्नी को स्टार्ट करते हो और उसके बाद आपका लाइफ स्टार्ट होता है। अगर आप यहाँ पे फेलियर हो रहे हो या आप यहाँ पर इतना स्ट्रेस ले रहे हो तो फिर कहीं ना कहीं आगे जाके और जो लाइफ है आपका वो काफ़ी हार्श हो जाएगा। तो आप अपने अंदर से वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट बना के रखो, मेहनत करो और इन सब चीज़ों से उभरने का कोशिश करो, क्योंकि ये टाइम बीत जाएगा और कुछ ना कुछ नया चीज़ें आ जाएगी। ठीक, देख लेंगे। आपका फोकस होना चाहिए प्रिपरेशन की तरफ और आपका फोकस होना चाहिए कि आगे हमें क्या करना है। और ये सिस्टम का फेलियर है, आपका नहीं है। आपने जितना मेहनत करना था आपने किया और जो आपको देना था आपने आपने वेस्ट दिया है। तो आप बस ये डिसीजन लो कि आगे जाके क्या करना है और जो भी चीज़ आएगा उसको हम फेस करेंगे। सो, पहले हम बता दें कि जो भी स्टूडेंट्स NEET EXAM देते हैं उनके लिए NEET EXAM एक ऐसा एग्ज़ाम्स होता है कि वो बस ये सोचते हैं कि ये एग्ज़ाम ख़त्म हो जाए उसके बाद मेरी लाइफ काफ़ी स्मूथ हो जाएगा। ऐसा नहीं है। Medicine journey is very long journey और बहुत टफ है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और कंस्टेंटली उसमें पढ़ते रहना होता है, धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ों को भी ध्यान देना होता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। तो आप इस NEET EXAM को लेकर सिर्फ इतना स्ट्रेस मत लो, और भी चीज़ें हैं उन पर फोकस करो। NEET EXAM जो है एक्चुअली जो नीट पेपर देते हैं स्टूडेंट्स, उन स्टूडेंट्स के लिए ये कितना इंपॉर्टेंट होता है और क्या रोल प्ले करता है, इसके बारे में आप ऐसे समझ लो कि एक नीट स्टूडेंट से अच्छा कोई नहीं समझ सकता है। तो जो स्टूडेंट एक साल से दो साल ड्रॉप किए होते हैं उनका स्थिति जो होती है वो काफ़ी डेंजर होती है, क्योंकि उनके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता है कि वो दोबारा से नीट का प्रिपरेशन कर सकें या दोबारा टाइम दे सकें, क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने ट्वेल्थ दिया होता है। ट्वेल्थ देने के बाद दो साल उन्होंने ड्रॉप लिया होता है, तो तीन साल देना ये काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट टाइम हो जाता है उन बच्चों के लिए। और उसके साथ के साथ जब PAPER LEAK हो जाता है तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ जाते हैं इन सब चीज़ों में। तो हम ऐसे ऐसे टाइम पे क्या करना चाहिए एक नीट नीट स्टूडेंट को, हम इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक क्राइटेरिया का कि क्या-क्या क्राइटेरिया रखना चाहिए आपको। NEET EXAM अगर आपका ऐसा लीक हो जाता है या ऐसा कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो आपको क्या-क्या चीज़ों को फेस करना होता है। सबसे पहले मैं बता दूं कि आपका जो मेन प्रॉब्लम होता है, आप वो चीज़ को ध्यान रखो कि जो आपका नीट का स्कोर है वो कैसा है और आपका कितना ड्रॉप है। सबसे पहले हम बात करते हैं ड्रॉप पे कि अगर आपने एक या दो ड्रॉप ले चुके हैं या दो से तीन ड्रॉप ले चुके हैं तो मेरे अनुसार से आपको और ज़्यादा ड्रॉप लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आपने इतना ज़्यादा टाइम दे दिया और नीट एक ऐसा एग्ज़ाम है जस्ट काइंड ऑफ कि वो आपको एक एंट्रेंस लेवल तक पहुंचाता है, वो एक डोर है जहाँ से आप अपना मेडिसिन का जर्नी स्टार्ट कर सकते हो, तो उतना ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपका नीट में मतलब दो ड्रॉप हो चुका है, उसके बाद भी आप सोच रहे हो कि अगर मुझे कुछ करना है तो क्या करना चाहिए, आपके पास ऑप्शंस होता है, या तो आप अब्रॉड चूज कर लो, या तो आप प्राइवेट मेडिकल को चूज कर लो, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज इंडिया में वो कर लो, और नहीं तो तीसरा ऑप्शन होता है कि आप अपने जो करियर है, ड्रीम है, उसको आप स्विच कर लो, क्योंकि सिर्फ आप डोर स्टेप पे खड़ा होकर आप इतना टाइम देकर अपनी चीज़ों को वेस्ट नहीं कर सकते हो, क्योंकि नीट एक स्टार्टिंग फेज है, उसके बाद आपको मेडिसिन करना होता है, पीजी करना होता है, तो बहुत लंबा जर्नी होता है। उसमें अगर आप तीन चार साल दे देते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम आपका खिंच जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पर हम बात करते हैं कि अगर आपका नीट का स्कोर कम है तो क्या करना चाहिए। देखिए, अगर नीट का स्कोर कम है तो आप इस एस्टिमेट में मत रहो कि आपका नीट का स्कोर बढ़ जाएगा ऑटोमेटिक। अगर आपको लगता है कि नीट का स्कोर बढ़ सकता है, चांसेस है बढ़ने का, तो आप उस पर काम करो, वर्क करो। अगर वो लगता है कि नहीं इतना ज़्यादा नहीं बढ़ पाएगा जो कि मेरा सिलेक्शन की तरफ लेके जाएगा, तो ज़्यादा टाइम जो आप वेस्ट कर रहे हो वो वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। बेहतर ये होगा कि आप कोई कॉलेज में स्विच हो जाओ, नहीं तो अपना कोर्स जो है वो भी चेंज कर लो, क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट रोल होता है मेडिसिन के टाइम में, वो होता है कि टाइम टाइम पीरियड की कितना टाइम पीरियड लगेगा। ऑलरेडी जो आपका कोर्स है वो छः साल के आसपास हो जाता है बाहर में, और इंटर्नशिप लगा के सब कुछ मिला के साढ़े छः सात साल का हो जाता है, तो ये टाइम काफ़ी लंबा हो जाता है। और मेरे अनुसार से मानना यह है कि आप एक एक ड्रॉप से दो ड्रॉप मैक्स होता है, उससे ज़्यादा ड्रॉप लेने की ज़रूरत नहीं है। तीसरे पॉइंट पे हम बात करते हैं कि अभी के टाइम पे जो NEET PAPER LEAK हो गया, उसके कारण ऐसा जो सुप्रीम कोर्ट है या ऐसा न्यूज़ आते रहता है हमेशा के कि दोबारा से पेपर होगा, ये एग्ज़ाम होने वाला है, इतने बच्चों ने PAPER LEAK किया, यहाँ पर ये वहाँ पर। देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि ये सब चीज़ें चलता रहेगा, एक काइंड ऑफ सिस्टम का एक फेलुअर है, ये सब चीज़ें होता रहेगा। मेन आपका फोकस क्या होना चाहिए, एग्ज़ाम के ऊपर होना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम हुआ या नहीं हुआ, या होगा या नहीं होगा, उसके बारे में होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये होना चाहिए कि अगर आपका एग्ज़ाम होता भी है, चाहे दोबारा RENEET होता है, चाहे पेपर होता भी है, तो आपको क्या क्या चीज़ें, सबसे पहला चीज़ आपको ये होना चाहिए कि नीट के लिए प्रिपेयर्ड होना चाहिए। अगर दोबारा ऐसा होगा तो उसके लिए आपको कॉन्फिडेंस होके फिर से प्रिपरेशन में लग जाना चाहिए। दूसरा ऑप्शन ये है आपके पास कि अगर आपको लगता है कि दोबारा नीट होगा या नहीं भी होगा और मेरा स्कोर इतना अच्छा नहीं रहेगा कि मुझे इंडिया में प्राइवेट कॉलेज या इंडिया में गवर्नमेंट कॉलेज या कहीं मिल जाएगा, तो बेहतर ये है कि आप कहीं प्राइवेट में या कहीं कहीं आप अब्रॉड में स्विच कर लो अपने कोर्स को, क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंस आता है, ज़्यादा चीज़ों का डिफरेंस है नहीं। और क्योंकि मैं ऑलरेडी 5th ईयर में हूँ तो मुझे इन सब चीज़ों का आइडिया हो गया थोड़ा सा। और उसके बाद होता है तीसरा पॉइंट ये कि जब आप बाहर में अब्रॉड से स्विच करते हो या आप इंडिया में कोई प्राइवेट कॉलेज में स्विच करते हो, तो वो चीज़ें टाइम पीरियड जो आपका गैप जो बन रहा था वो गैप फुलफिल हो जाता है, ठीक है।